प्रदेश में भाजपा की सरकार काबिज है। ऐसे में अब सीएम भजनलाल शर्मा ने अपनी मंत्रिमंडल का विस्तार कर लिया। गुरुवार को नई सरकार की पहली कैबिनेट की बैठक होना प्रस्तावित है। इसी पूर्व ही rajasthan यूथ कांग्रेस ने प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रेस वार्ता का आयोजन किया। वार्ता के दौरान बताया गया कि भाजपा सरकार के खिलाफ अब यूथ कांग्रेस युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए सड़कों पर उतरेंगे। यूथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अभिमन्यु पूनिया ने यह भी कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री कठपुतली की तरह काम कर रहे हैं और सरकार दिल्ली से चल रही है। राजीव गांधी युवा मित्रों को हटाया जा रहा है। चिरंजीवी योजना का आयोजन अब अब आयुष्मान में बदलने की बात कर रहे हैं, जिससे बीपीएल के अलावा अन्य परिवार को फायदा नहीं मिलेगा। आम जन से जुड़ी योजनाओं को बंद करने का काम भाजपा सरकार ने कर रही है। इसी को लेकर युवा कांग्रेस सड़कों पर उतरेगी और डोर टू डोर रोजगार दो, न्याय दो का अभियान भी चलाएगी। उन्होंने कहा कि 20 जनवरी को जिला, संभाग और विधानसभा के सभी सरकार को घेरेंगे।
जिस प्रकार से सरकार आने के बाद मुख्यमंत्री जी एक कठपुतली की तरह rajasthan के अंदर काम कर रहे हैं, सरकार दिल्ली से चल रही है, युवा मित्रों की नौकरी छीनने का काम कर रहे हैं, सुविधा कर्मियों को हटाने का काम कर रहे हैं। अभी एक दो दिन पहले ये बयान दिया कि हम चिरंजीवी योजना को आयुष्मान में कन्वर्ट करने का काम करेंगे, जिससे कि एक बीपीएल परिवार के अलावा किसी दूसरे परिवार को फ़ायदा नहीं हो सकता। तो कहीं ना कहीं आम जन की जो योजना थी उनको बंद करने का काम भाजपा सरकार कर रही है। उसी को लेकर rajasthan युवा कांग्रेस आने वाले समय में सड़कों पर उतरेगी। डोर टू डोर कैंपेन का कार्यक्रम हो, हमारे रोजगार दो न्याय दो में double eight six zero eight one two three four five जो नंबर है उस पर वॉलंटियर बनाने का काम हो, शहर से लेकर गांव स्तर बूथ स्तर पर युवा कांग्रेस जाने का काम करेगी और आने वाले समय में जिला, संभाग और विधानसभा को घेरने का काम करेंगे। भाजपा की इस कठपुतली सरकार को जब तक युवाओं को रोजगार नहीं देंगे, फ्री इलाज सुविधा चालू रखेंगे नहीं रखेंगे, ये इन मुद्दों पर हम सड़क पर लड़ेंगे।